नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि शनि का जो गोचर है वो कन्या लगन के लिए कैसा रहेगा। शनि अपनी राशि परिवर्तन जो है करेंगे चौबीस जनवरी 2020 को, और वो धनु को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करेंगे जो कि उनकी खुद की राशि है। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कन्या लगन की, तो कन्या लगन के अनुसार ये राशि आपके फिफ्थ हाउस में पड़ेगी और फिफ्थ हाउस में आपके जो है शनि गोचर करेंगे और ये गोचर इनका होगा 28 अप्रैल 2022 तक इस राशि में शनि रहेंगे। तो एक प्रकार से ये आपका फिफ्थ हाउस हो गया और फिफ्थ हाउस में शनि क्या रिजल्ट देंगे, शनि का कारकत्व क्या है और फिर जो है शनि मकर राशि में किस प्रकार के रिजल्ट देते हैं, मकर राशि का जो इम्पोर्टेंस है कालपुरुष की कुंडली में वो क्या है, इन सब बातों को जब हम जानेंगे तब हम यहाँ पर जो है शनि के एस्पेक्ट को, जो शनि की जो दृष्टियाँ हैं या शनि का जो प्रभाव है उसको हम जान पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ शुरू करते हैं, हम शनि का कारकत्व जान लेते हैं, बहुत ही बेसिक चीज़ है, और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, शनि वैराग्य के कारक माने जाते हैं कुंडली में और ये आध्यात्म को दर्शाते हैं, दर्शन शास्त्र को दर्शाते हैं, न्याय और धार्मिक <coughs> न्याय और धार्मिक नियमों का पालन कराने वाले हैं। इसके अलावा शनि से हम अधीनस्थ कर्मचारी भी देखते हैं, हमारे जो अधीनस्थ कर्मचारी हैं वो सभी शनि से देखे जाते हैं। शनि विज्ञान का कारक है, अभियांत्रिकी का कारक है, उद्योग, उत्पादन, लोहा, स्टील, तेल, गैस, आधारभूत ढांचा, इन सब के कारक जो हैं वो शनि है। इसके अलावा शनि दर्शाते हैं हमारा जो कोयले का जितना भी डिपार्टमेंट है, खनिज पदार्थ जितने भी हैं, खनन के कार्य जितने भी होते हैं, सभी प्रकार के खनन कार्य इसमें आते हैं। इसके अलावा शनि शोध के कारक हैं और शनि जीवन के उतार चढ़ावों को दर्शाते हैं, परिवर्तनों को दर्शाते हैं। शनि पाचन तंत्र के कारक हैं और शनि जो है पैरों के कारक भी हैं। यहाँ पर अब हम देखेंगे शनि के जो मकर राशि में जो रिजल्ट हैं शनि के वो क्या रहेंगे। देखिए, काल पुरुष की कुंडली में जो मकर राशि है वो टेंथ हाउस में आएगी और शनि की ये खुद की राशि है, ये तो आपको पता ही है। उसके बाद काल पुरुष की कुंडली में ये दसम भाव बनता है और ये पृथ्वी तत्व की एक राशि है। दसवां भाव है वो हमारे कर्म का है, कर्तव्य निष्ठा का है, मान सम्मान का है और पद प्रतिष्ठा का है। इसके अलावा हमारी छवि, हमारे अधिकार, नेतृत्व क्षमता, सरकार, प्रशासन, प्रबंधन, अनुशासन, धैर्य, व्यवस्था आदि सब दसम भाव से देखे जाते हैं। इसके अलावा न्याय और कानून के पालन की ये राशि है, क्योंकि ये दसम भाव में आएगी तो ये चीज़ें ये राशि यहाँ दर्शाएगी। इसके अलावा ये भौतिक राशि है अब यहाँ पर देखिए आपके जो फिफ्थ हाउस में ये राशि आएगी, आपका कन्या लगन है। कन्या लगन अगर आपका सिक्स जो यहाँ पर मतलब छः नंबर लिखा है अगर फ़र्स्ट हाउस में तो आपका कन्या लगन है। और फिफ्थ हाउस क्या दर्शाता है उस पर डिपेंड करता है। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आपकी कुंडली में जो चंद्र लगन के स्वामी हैं और बृहस्पति की स्थिति कैसी है उस पर भी शनि के जो रिजल्ट हैं वो डिपेंड करते हैं। अब सबसे पहले हम देख लेते हैं कि फिफ्थ हाउस क्या दर्शाता है। देखिए फिफ्थ हाउस हमारी जो क्रिएटिव इंटेलिजेंस है हमारा वो दर्शाता है। इसके अलावा फिफ्थ हाउस दर्शाता है हमारी सोल को, हमारी आत्मा को, हमारा जो फेम है, वैसे फेम टेंथ हाउस से भी देखा जाता है। और हमारी पोजीशन, हमारी लाइफ में हमारी पोजीशन, हमारा नॉलेज, तंत्र मंत्र और यंत्र का नॉलेज, हमारी एजुकेशन, हमारी मेमोरी, इसके अलावा हमारी जो थिंकिंग है वो, हमारी स्किल्स और इसके अलावा हमारा टैलेंट, हमारा जजमेंट और हमारी जो एडवाइस है वो, और हमारी जो पिछले जो लाइफ है, हमारी जो पास्ट लाइफ है उसके गुण और अवगुण यहाँ से देखे जाते हैं। और हमारा भगवान के प्रति जो झुकाव है, हमारा जो डिवोशन है वो देखा जाता है। इसके अलावा आपका जो मंत्रों के प्रति नॉलेज है और आपके गुण और अवगुण देखे जाते हैं, आपके रूलिंग पावर्स, आपकी रॉयल्टी देखी जाती है। इसके अलावा आपकी जो है अम्यूज़मेंट यानी कि ये रोमांस का भाव है, आपका इंटरटेनिंग जो बिहेव है वो देखा जाता है। इसके अलावा आपके बच्चे यानी संतान भाव भी है ये, आपका डिसिप्लिन, आपकी संपत्ति, आपकी प्रॉस्पेरिटी और आपका नेचर ऑफ स्पाउस, आपका नेचर ऑफ स्पाउस यहाँ से देखा जाता है। हॉस्पिटलिटी देखी जाती है, आपकी स्कॉलरशिप को यहाँ से देखा जाता है, आपके जॉय को, आपके आनंद को यहाँ से देखा जाता है। इसके अलावा आपके पूर्व जन्म के जो पुण्य कार्य हैं वो यहाँ से देखे जाते हैं और आपकी सेक्रेसी यहाँ से देखी जाती है, आपकी डिग्निटी यहाँ से देखी जाती है, आपकी जनरल एजुकेशन है वो आपके फिफ्थ हाउस से देखी जाएगी। तो ये सारी चीज़ें फिफ्थ हाउस में आती हैं। अब जब शनि यहाँ आते हैं तो शनि क्या दर्शाते हैं? देखिए शनि जब भी यहाँ आएंगे तो आपको जो है थोड़ा सा मतलब फिफ्थ हाउस को वो रेस्ट्रिक्ट करते हैं, फिफ्थ हाउस को रेस्ट्रिक्ट करते हैं। और वो अब यहाँ पर जब फिफ्थ हाउस को रेस्ट्रिक्ट करेंगे तो वो मतलब एक प्रतिबंध मान लीजिए कि एक पाबंदी मान लीजिए उसको आप, जो फिफ्थ हाउस की चीज़ें अभी मैंने बोली हैं पहले, उनको लेकर आप उन पे एक पाबंदी सी मान लीजिए, जैसे वो चिल्ड्रन के बर्थ को रेस्ट्रिक्ट कर, करते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि आपका जो बच्चा है उसके जन्म में कुछ डिफ़िकल्टी आए, या फिर जो है आपकी जो हैप्पीनेस है उसको कम करता है यहाँ से सनी और आपको अनहैप्पीनेस देता है लाइफ में। इसके अलावा आपके जो स्पाउस के साथ रिलेशनशिप है उनमें भी थोड़ी सी जो है हार्शमेंट देता है, थोड़ा सा जो है कमी देता है यहाँ पर और आपकी एजुकेशन में ब्रेक देता है। वैसे यहाँ पर सनी अपनी खुद की राशि में तो थोड़े जो है नेगेटिव रिजल्ट वो कम हो जाएँगे। इसके अलावा आप, आपके जो आइडियाज़ हैं वो किसी दूसरे को इंस्पायर नहीं कर पाएँगे। इस दौरान आप अगर किसी को मोटिवेशनल कुछ देते हैं, कुछ भाषण वगैरह या स्पीच वगैरह, तो आप अपने आइडियाज़ के माध्यम से किसी दूसरे को इंस्पायर नहीं कर पाएँगे। आप फन एक्टिविटीज़ से दूर हो जाएँगे, आपकी जो क्रिएटिविटी है वो उतना ज़्यादा उतना ज़्यादा उसका प्रभाव नहीं होगा। आपकी फ़न एक्टिविटीज़, आपका जॉय है, आपका इंटरटेनमेंट है, उन सब चीज़ों से आप थोड़ा सा एक अलग हो जाएँगे। और इसके अलावा यहाँ पर जो है सनी अच्छे रिजल्ट नहीं माने गए हैं फिफ्थ हाउस में सनी के, और सनी जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ से रिस्ट्रिक्शन देते हैं फिफ्थ हाउस पर। तो जब फिफ्थ हाउस पर रेस्ट्रिक्शन देते हैं तो वो लव रिलेशनशिप में भी आपको रेस्ट्रिक्ट करते हैं और कहीं ना कहीं आपको इस मामले में थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट करते हैं। फिफ्थ हाउस की जो भी जो भी कारकत्व है फिफ्थ हाउस का, जिन चीज़ों को हम फिफ्थ हाउस से देखते हैं उनमें आपको थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन देते हैं। इसके अलावा अब यहाँ से हम देखते हैं सनी के एस्पेक्ट को। सनी सेवन्थ हाउस को एस्पेक्ट करते हैं। सनी अगर सेवन्थ हाउस को एस्पेक्ट करते हैं तो हो सकता है कि आपका जो मैरिज लाइफ का पार्टनर है उसके साथ आपके इतने ज़्यादा अच्छे संबंध नहीं रहेंगे। हो सकता है कि आपका जो मैरिज लाइफ का पार्टनर है वो आपसे ज़्यादा एज का हो। हालाँकि सनी मैच्योर बनाते हैं तो आपके जो पार्टनर है वो हो सकता है कि मैच्योर हो और वो काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट हो, मतलब वो नियम कानूनों को ज़्यादा मानने वाला और उनके अनुसार चलने वाला हो सकता है। इसके अलावा अगर आपका कोई बिज़नेस है तो आप अपने बिज़नेस में, अपने ट्रेड में काफ़ी ज़्यादा रूल रेगुलेशन से कार्य करते होंगे और आपके जो अधीनस्थ हैं उनके ऊपर भी आप काफ़ी ज़्यादा रूल रेगुलेशन है वो लगाते होंगे। इसके अलावा पब्लिक के साथ भी आप जो है एक अच्छा जो है रूल रेगुलेशन वाला व्यवहार कि मुझे किसके साथ क्या बोलना है, किसके साथ क्या बोलना नहीं है, ये सारी चीज़ें आप इस तरह से करते होंगे। इसके बाद सनी देखते हैं यहाँ से आपके, देखिए सेवन्थ हाउस को देखेंगे तो सेवन्थ हाउस को देखेंगे तो आपके इलेवेंथ हाउस पे इनका एस्पेक्ट आएगा और इलेवेंथ हाउस की चीज़ों को ये स्लो कर देंगे। यहाँ पर देखिए सनी स्लो का कारक है, यानी सनी है वो हर चीज़ को धीमा कर देते हैं, बहुत धीमी गति से चलते हैं। तो जिन जिन यहाँ पर जिन जिन जो हाउस है आपकी कुंडली के, उन पर जहाँ पर भी दृष्टि पड़ेगी उनको वो थोड़ा स्लो कर देंगे। हो सकता है कि आपका जो स्पाउस है उसकी थोड़ी हेल्थ है वो ख़राब हो या फिर वो थोड़े से आलसी बन जाएं। इसके अलावा इलेवेंथ हाउस के जो भी हमें रिजल्ट मिलेंगे वो भी थोड़े कम हो सकते हैं। इलेवेंथ हाउस से हमारी इच्छा पूर्ति का भाव इसको माना जाता है और यहाँ से हमारी जो है प्रॉपर्टी देखी जाती है। तो यहाँ पर जो है इलेवेंथ हाउस है वो हमारे जो भी इच्छा पूर्ति का भाव है, तो यहाँ पर हमारी जो इच्छाएं हैं उनमें कहीं ना कहीं पूर्ति होने में कमी रहेगी निश्चित रूप से। हो सकता है कि आपका जो बड़ा भाई है उसके साथ आपका जो बिहेव है वो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड हो। और उसके बाद देखिए सनी यहाँ से देखेंगे आपके सेकंड हाउस को, तो जब भी सेकंड हाउस को सनी देखेंगे तो यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपकी फैमिली लाइफ है और यहाँ पर आपका ये धन भाव भी है, आपकी वाणी का भाव भी है। तो आप थोड़ी हार्समेंट वाली वाणी बोलेंगे जब भी सनी की यहाँ दृष्टि पड़ती है। इसके अलावा आप अपनी फैमिली में काफ़ी ज़्यादा रूल और रेगुलेशन से कार्य कर सकेंगे इस दौरान, और आप अपने स्पाउस पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है रूल और रेगुलेशन कमिटमेंट जो है वो थोपेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको इस दौरान घटित होती हुई मिलेंगी। इसके अलावा आप जो है अपनी फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएंगे, आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाएंगे और हर काम ये सोचेंगे कि आपकी इच्छा अनुसार हो, बट वो वैसे होगा नहीं, क्योंकि आपके जो परिवार के सदस्य हैं वो इतने ज़्यादा रूल रेगुलेशन वाले नहीं होंगे। यहाँ पर हो सकता है कि आपका स्पाउस जो है थोड़ा रूल रेगुलेशन वाला हो सकता है और आप में आपस में जो है थोड़ा सा मनमुटाव भी हो सकता है, इसी वजह से कि आप उन पे अपने रूल थोपें और वो आपके ऊपर अपने रोल थोपें। तो यहाँ पर आप फैमिली के लिए बहुत कुछ करेंगे, क्योंकि व्यक्ति जब सीरियस होता है किसी काम के लिए तो वो बहुत कुछ कर देता है, बट यहाँ पर रूल और रेगुलेशन आप बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो इस वीडियो में हमने चर्चा की यहाँ पर सनी का जो गोचर है उसकी। और देखिए सनी का गोचर आपको फिर से बता देता हूँ, सनी यहाँ पर 24 जनवरी 2020 को यहाँ पर आपके फिफ्थ हाउस में गोचर करेंगे। इसके बाद ये 11 अप्रैल 2020 को रेट्रो होंगे और 29 सितंबर 2020 को फिर से मार्गी हो जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और आप बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आपको जो नई वीडियो है उनका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सकेगा। धन्यवाद।